Hello everyone, welcome to all of you. सभी का एक बार फिर से स्वागत है G1 Education के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। और हम बात करने वाले इस वीडियो के अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक से रिगार्डेड, काफ़ी इंपॉर्टेंट की पॉइंट से रिगार्डेड, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से रिगार्डेड इस वीडियो के अंदर अपन बात करने वाले हैं। जी हाँ, जैसा कि आपने थंबनेल के अंदर देखा होगा, थंबनेल के अंदर हमने मेंशन किया है कि हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे एक बच्चे से संबंधित, यानी कि चाइल्ड से संबंधित, एक इन्फेंट से संबंधित, और यानी कि एक बच्चे का वजन है वो कैसे कैसे बढ़ता है। ये वीडियो सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए, जो एकेडमिक सेशन पढ़ रहे हैं उनके लिए, और जो फैमिली में रह रहे हैं उन सभी के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर अपन जानेंगे कि बच्चा कब हेल्दी रहता है और बच्चे के अंदर कैसे इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है, कैसे कैसे उसका वेट बढ़ता है, वो कंप्लीट जानकारी अपन लेंगे, और कैसे उसका वेट कम होता है, कैसे बढ़ता है, कैसे कम होता है, क्या रीजन है, क्या नहीं है, क्या कारण है, वो सारा कुछ अपन इस वीडियो के अंदर देखने वाले। काफी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, तो वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, बिल्कुल भी रोकिएगा नहीं है, कंटिन्यूअसली पूरा लास्ट तक देखेगा, आपको काफी इंपॉर्टेंट जानकारी यहाँ पर मिलेगी, काफी इंपॉर्टेंट है। चलिएगा, इस वीडियो को मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। इस वीडियो के अंदर अपन बात कर रहे हैं growth and development से रिगार्डेड। Growth and development हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है प्रीवियसली क्लासेस के अंदर, जिसने नहीं देखा है वो देखेगा कि दोनों के अंदर क्या डिफरेंस होता है। ग्रोथ क्या होता है, डेवलपमेंट क्या होता है। ग्रोथ जनरली हमने कहा था कि एक कह सकते हैं अपन कि ये क्या है, एक क्वांटिटेटिव पार्ट होता है। क्या सर क्वांटिटेटिव, यानी कि इसको मेजर किया जा सकता है। डेवलपमेंट है कि क्वालिटेटिव हमने कहा था। क्या कहा था सर? क्वालिटेटिव हमने कहा था कि इसके अंदर क्वालिटी में इंप्रूवमेंट होता है, इसको अपन इजीली मेजर नहीं कर पाते। उसके अलावा हमने कहा था कि सर ग्रोथ से रिगार्डेड हमने कहा था कि सर जो ग्रोथ होती है उसके अंदर फिजिकल डेवलपमेंट जनरली देखने को मिलता है। क्या सर? फिजिकल यानी कि सेल साइज, मतलब कि हाइट, वेट, ये सब कुछ बढ़ता है, सेल का साइज, नंबर, ये सब कुछ बढ़ता है। और हमने डेवलपमेंट के अंदर कहा था कि सर इसके अंदर मेंटल डेवलपमेंट देखने को मिलता है, यानी कि कह सकते हैं कि साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट यहाँ पर देखने को मिलता है, जो कि आप इजीली मेजर नहीं कर पाते हैं, तो ये हमने कहा था। उसके अलावा भी काफी कुछ हमने यहाँ पर कहा था, और उम्मीद करता हूँ आपने प्रीवियसली क्लासेस देखी होगी, नहीं देखी हो तो देख लीजिएगा, क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के रिगार्डेड, आपकी नॉलेज के रिगार्डेड। चलिएगा, हम बात करेंगे इस वीडियो के अंदर कि एक बच्चे का वजन, डिलीवरी के बाद बच्चे का वजन कैसे कैसे बढ़ता है, क्यों घटता है, घटता है तो उसका रीजन क्या है, और वापस बढ़ता है कि नहीं बढ़ता है, वो अपन बात करते हैं। चलेगा, सबसे फर्स्ट वन अपन बात करते हैं assessment of growth and development से रिगार्डेड। और assessment of growth and development से रिगार्डेड सबसे पहले बात करेंगे कि बच्चे का जो वजन है, बच्चे का जो वेट है, चाइल्ड का या इन्फेंट का जो वेट है वो कितना होता है।
यानी जैसे ही बच्चे की डिलीवरी होती है, जैसे ही बेबी की डिलीवरी होती है, सबसे फर्स्ट अपन बात करेंगे कि बच्चे का एट बर्थ वेट कितना होता है, और that is important question in your examination. आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए इसको नोट कर लीजिएगा। देखिएगा at birth weight of the baby that is 2.5 to 3.9 kg। आपके बच्चे का वजन डिलीवरी के समय 2.5 से लेकर 3.9 किलो का हो सकता है। यानी कह सकते हैं कि 2.5 किलो से लेकर 4 किलो तक, यानी 3.9 किलो तक आपका बच्चा हो सकता है। अगर इस रेंज में है तो आपके बच्चे का वेट नॉर्मल है। और जनरली आपने देखा होगा कि 2.5 किलो जो है जनरली बच्चे का नॉर्मल माना जाता है, और 3.9, ठीक है, 3.9 kg तक ये भी नॉर्मल माना जाता है। इससे ज्यादा होता है तो उसको थोड़ा सा एबनॉर्मलिटी कहा जाता है, और एबनॉर्मल कहा जाता है तो फिर उसके लिए कुछ मेजर्स है जो कि अपनाए जाते हैं। ये आपको इतना सा याद रखना है। तो सिंपल सा है, 2.5 से लेकर 3.9 kg तक अगर आपके बच्चे का वेट है डिलीवरी टाइम पे एट बर्थ में, that is normal. ठीक है, अब इसके अंदर कुछ कम भी रहता है, काफी डिलीवरीज ऐसी भी होती हैं जिसके अंदर बच्चे का वजन 2.5 से कम देखने को मिलता है, और काफी डिलीवरी ऐसी होती है जिसमें बच्चे का वजन 4 kg से भी ज्यादा देखने को मिल जाता है। तो ऐसी कंडीशन भी जनरली देखने को मिलती है। तो उसके अंदर फिर कुछ मेजर्स है जो कि काम में लिए जाते हैं। उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा। चलिएगा, अगर हम बात करें सर एवरेज, इनका एवरेज बच्चे का वेट अगर हम देखें तो एक बच्चे का एवरेज जो वेट माना जाता है वो माना जाता है सर 3 kg, यानी 3 किलो तक बच्चा का वेट है एट बर्थ माना जाता है। आपके एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता है, ऑप्शन अलग अलग मिलते हैं, और अगर ऑप्शन समझ में नहीं बैठते हैं, अगर इस रेंज में ऑप्शन नहीं है तो ये एवरेज देख लीजिएगा, एवरेज आपको मिल जाएगा, इस रेंज में ऑप्शन आपको मिलेगा। और अगर इस तरीके से ऑप्शन नहीं है तो आपको 3 kg वहां पर मिल सकता है, तो आपको कंफ्यूजन नहीं रखना है, एवरेज वेट वहां पर आप डाल सकते हो। उम्मीद करता हूं यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। चलेगा, मैं आगे बढ़ता हूं और आगे हम बात करते हैं यहां पर अगर बच्चे का वजन कितना हो गया है सर, देखिएगा नॉर्मल वेट मैंने कहा है बच्चे का एट बर्थ पर नॉर्मल वेट कहा है अपन ने सर 2.5 से लेकर 3.9 kg हमने कहा है। अगर बच्चे का वजन यहां पर इंपॉर्टेंट की पॉइंट लिखा हुआ है, if the birth weight is less than 2.5 kg that consider the low birth weight baby. Generally आप कह सकते हैं LBW baby, यानी कि अगर बच्चे का वजन यहां पर देखिएगा 2.5 से यानी 2.5 किलो से कम हो जाता है तो उस बच्चे को हम LBW baby कहते हैं, लो बर्थ वेट बेबी हम उस बच्चे को कहते हैं। ध्यान रखिएगा, इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार बना लीजिएगा, आपके एग्जाम में काफी बार रिपीटेडली ये पूछा हुआ क्वेश्चन है। अगर 2.5 से कम वेट हो जाता है बच्चे का डिलीवरी टाइमिंग में तो उसको LBW baby हम कहते हैं, ध्यान रखिएगा। चलेगा आगे अगर हम बढ़े नेक्स्ट की पॉइंट पर, तो नेक्स्ट की पॉइंट यहां पर है बच्चे के वजन से संबंधित। If the birth weight is 1.5 kg that is very LBW baby, very LBW baby, ठीक है। अगर देखेगा 2.5 से कम होता है तो उसको केवल LBW baby कहा है अपन ने, LBW baby अपन ने कहा है। अगर वेट और कम रहता है यानी 1.5 से भी कम है तो हम उस बच्चे को कहते हैं वेरी लो LBW baby. ध्यान रखिएगा, ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यानी दोनों क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे हुए हैं। चलेगा आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट की पॉइंट पर, that is if the birth weight is 1 kg less than extreme LBW weight baby उसको कहते हैं। देखिएगा तीनों पॉइंट आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट पॉइंट यहां पर यह कहता है कि अगर बच्चे का वजन कितना सर 2.5 kg से भी कम हो जाता है, लेस देन 2.5 kg रहता है तो उसको LBW baby कहते हैं। क्या सर? LBW baby उसको कहते हैं। अगर बच्चे का वजन सेकंड कंडीशन की बात करें, अगर बच्चे का वजन कितना सर 1.5 से भी कम हो जाता है, 1.5 से भी कम हो जाता है तो उस बच्चे को सर हम कहते हैं वेरी लो LBW। क्या sir? Very low LBW baby हम उसको कहते हैं। अगर थर्ड कंडीशन की अगर हम बात करें, थर्ड कंडीशन की अगर हम बात करें तो सर यदि बच्चे का वजन 1 किलो से भी कम रहता है, 1 kg से भी कम रहता है तो उसको कहते हैं सर हम extreme LBW baby, extreme LBW baby. तीनों पॉइंट आपको याद रखने हैं, तीनों पॉइंट से क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे हुए हैं तो ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, काफी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। चलेगा आगे बढ़ता हूं मैं नेक्स्ट की पॉइंट पर। नेक्स्ट की पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ध्यान रखिएगा। तीनों की पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं, याद होने चाहिए, एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन है। चलेगा बात करते हैं नेक्स्ट की पॉइंट की, that is a fourth number key point. और फोर्थ नंबर की पॉइंट में कहा क्या जा रहा है, देखा during first week of life, बच्चे की डिलीवरी हुई, फर्स्ट बच्चे की डिलीवरी होने के बाद जो फर्स्ट वीक होता है यानी स्टार्टिंग के 0 से लेकर 7 दिन हम कह सकते हैं, first week of life 10% weight Loss in the newborn baby due to immature kidney. देखिएगा सिंपल सा क्वेश्चन यहां पर कहा गया है कि first week of life 10% weight loss, 10% weight loss of the baby. क्यों? क्योंकि सर उसके अंदर इमेच्योर किडनी देखने को मिलती है। ठीक है, तो ध्यान आपको ये रखना है कि बच्चे का डिलीवरी होने के बाद पहले 7 दिन तक यानी फर्स्ट वीक तक बच्चे का वजन कम होता है। कम कितना सर? 10%, 10%, जिसका जितना उसका बर्थ वेट है उसका 10% अप्रोक्सीमेटली कम होता है। कम होता है क्यों होता है? तो ये आपका mcq बन जाता है, क्वेश्चन बन जाता है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि सर उसकी किडनी उस टाइम डिलीवरी के टाइम इमेच्योर होती है, इमेच्योर होने के कारण से उसका वेट है लॉस होता है। तो सर हम अगर बच्चे का वेट लॉस हो रहा है तो उसमें कुछ इंटरवेंशन की जरूरत है या नहीं है? तो चलिएगा आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। Loss weight regain within next 1 to 2 week. बच्चे का जो फर्स्ट वीक में वेट लॉस हुआ है वो वापस से रीगेन हो जाता है, वापस से कवर हो जाता है। कितना सर? 1 to 2 week में। देखिएगा 1 to 2 week यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि बच्चे का जो वजन कम हुआ है वो 1 से 2 वीक में वापस से लगभग 7 से 15 दिन के समथिंग वो वापस से क्या हो जाता है, कवर हो जाता है, रीगेन हो जाता है, वापस से हो जाता है। देखिएगा अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये क्वेश्चन आपको मिलता है तो इसके अंदर ऑप्शन आप देखिएगा रेंज दिया है कि 1 to 2 week यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, लेकिन ऑलमोस्ट अगर एवरेज बात हम देखते हैं तो ज्यादातर mcq जो क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं वो 1 वीक तक ही आते हैं, यानी फर्स्ट प्रायोरिटी आपको 1 वीक को ही देनी है। अगर क्वेश्चन आ जाता है, दोनों ऑप्शन आपको मिल जाता है कि 1 वीक, 2 वीक, 3 वीक, 4 वीक, तो आपको फर्स्ट वीक को ही आपको क्या करना है सर, सही करना है, फर्स्ट प्रायोरिटी में ध्यान में रखना है। उम्मीद करता हूं ये 4 पॉइंट हमने डिस्कस किए, 5 पॉइंट हमने डिस्कस किए, पांचों पॉइंट आपको याद रहेंगे, या फिर स्क्रीनशॉट बना लीजिएगा या फिर नोट करते रहिएगा, क्योंकि ये सारे क्वेश्चंस हैं, सारे की पॉइंट हैं, वो आपके एग्जाम में एज it is पूछे जाते हैं।